जागो लहुर के साथ मैं हूँ स्यदा अर्मला हसन उमीद करती हूँ एद के बाद जो है आपका दिन बहुत अच्छे से गुलने का तयार होंगा आप साटेड़ बाद लोगों का वीकेंड भी होगा यानि कि एकसर लोगों ने लॉंग वीकेंड भी मनाया और एद के दिन जराफ खत्म हुए और तीन दिन आपके साथ स्पेशल ट्रांस्मिशन में हाजर रहे हमने आपको इतने जादा महवानों से बिलवाया स्टार से बिलवाया अपने आंकर से भी आपके मुलाकात करवाई जो स्क्रीन पर जो मुक्तलिफ अंदाज में होते हैं औ कि खाने पीने की एद थी और हमने उस एद के हवाले से बिताने कि अब आपने घर जादा गोश्त खा लिया है कंज्यूम कर लिया इमीर तो इसको किस तरह से आपने कंपन से इड़ी करने हैं बहुत सारी चीज़ें होगी जो आज हम डिसकास करने वाले लेकिन उसके साथ सा को से इंटरों में आपके से शेयर करती चलूँ और आपको बिताओ कि आज जोए एहमत फरास की बर्षी है बहुत ही जबदस किस्तन के शायर जिनके जिनोंने शायरी को एक नए तकाज़स से भी मतारिफ करवाया खौबों को लबजों का रूप देने वाले एहमत फरास का से नाम जताव सेद एहमत शाह था 12 जनवरी 1931 को नोशेहरा में वैदा हुए और उर्दू फार्शियों अंग्रेजी अदब में उन्होंने एमेबी किया और जो उन्होंने अपनी अमली जिन्दगी का आगाज है वो रेडियो पाकिस्तान चे किया उसके बाद वो पिशाव के हवाले से नजर आता एक जो जहलक उसकी लेकिन उन्होंने माशरती नाम वारियों के खिलाफ भी नारा बगावत धपूर शिदत के साथ बुलंद किया और उन्हें मुक्तलिफ इसके नतीजम उन्हें मुक्तलिफ वाबंदिया भी जहली पड़ी और जलावती भी इक्तिय और ये सारी जो तसनीफ हैं उनके उसमें शामिल है जनाब अहमत फरास को मुक्तलिफ एज़ाजाद से भी नवाजा गया जिसमें सतारा इम्तियाज और हलाल इम्तियाज के नाम भी जो हैं वो सरे फिहरेज थे 25 आउगस 2008 में वो इसलामबाद में अपने खाली के हकी से जाबले उनकी शारी के दुनिया में उनकी जो खिद्मात हैं उनको बिलकुल भी बुलाया नहीं जा सकता अहमत फरास के हवाले से मारे पस एक पैकेज है आपको वो दिखाते है 14 जन्वरी 1931 को कोहाट में दुनिया अदब के उफख पर एक रोशन सितारा उभरा खाबों को लफजों का रूप देने वाले एहमत फरास का असल नाम सेद एहमत शाह था उन्होंने अर्दु शारी में वो मकाम पैदा किया जिसकी कई एहले जुबान को हसरत रही ये जो सरगश्टा से फिरते हैं किताबों वाले इन से मत मिल के उन्हें रोग हैं खाबों वाले मैं कट गिरूं के सलामत रहूं यकी है मुझे के ये हिसार सितम कोई तो गिराएगा अहमत फरास ने गम दौरां को गम जाना के साथ बड़ी खुबसूरती से परोया जिस सिम्त भी देखू नजर आता है कि तुम हो ऐ जाने जहां ये कोई तुम सा है कि तुम हो उन्होंने अपनी मजहमती शायरी से इनसान दोस्ती का बेलाग इजहार किया जिसकी पादाश में कभी पाबंदी तो कभी खुदसाखता जिलावत नी जहलनी पड़ी इस मौसम में गुलदानों की रस्म कहा है लोगों अब फूलों को आतिश दान में रखना वो बर्क लहर बुझा दी गई है जिसकी तपिश वजूद खाक में आतिश फशां जगाती थी बिचा दिया गया बारूद उसके पानी में वो जूए आप जो मेरी गली को आती थी 25 अगस्त 2008 को उर्दो के बुलंद पाया शायर ने इस दुनिया से मुमोड लिया मगर खाबों के बेवपारी फराज उन में से एक हैं जिन पर वक्त की करत नहीं पड़ती अब के हम बिच्छडे तो शायद अभी खाब में मिलें जिस तरह सूखे हुए फूल किताब में मिलें जी एम फराज के हवाले से आप में पाकिज तो देखा और उनके इंट्रू में भी मैंने आपको इनकी जो तमान तर जिदगी की कहानिया है जो जो उतार चड़ा उन्होंने देखे अपनी शायरी के जरिया जिस तरह से उन्होंने एक नारा जो बुलंड किया बगावत का उसके साथ साथ उन्होंने जो गमें जाना और इस तरह की जो एक गम के हवाले से महुबत के हवाले से उनकी शायरी में जो आपको जल्लक नज आज हम डाइट के हवाले से दिसक्शन करें वाले तुसके लिवायर से मौजूद होगी नुट्रिशनिस्ट अक्सा अमीन अक्सा वेल्कुम तुझे शोर थांक यू सोमस्ट कैसी हैं आप इस बात अल्ला का शुक्राइब यह मैं बिल्कुल ठीक अक्सा अमें यह बताई ना कि हमने एद के दिनों में जुन्हों ने बहुत ज़्यादा गूश्ट खाया है सबजिया बिल्कुल छोड़ दी है उनके हवाले साज आज आप क्या बताने बाते हैं छोड़ जादा पसंद किया जाता है जो लोग वैसे नहीं भी बीफ खाते लेकिन वह चुंके आपके घर सामने कुर्बानी होई होती है तो वह ज़्यादा प्रेफर किया जाता है खाया जाता है इत के दो दिन थो, सुबा, शाम, कडाई और वो सब खाया जा रहे हैं, शोरबे भी नहीं होते हैं, जो प्रॉपर मुर्गन घजा हैं, जिस हम कहते हैं, ज्यादा मसाले बारी और तेल वाली खाया रही होती हैं, जिसमें कलेजी कभी इस्तमाल किया जाता है, और लोग बूल कि हमें थोड़ा साइतिदाल के साथ खाना जाहिए, और पानी जादा पीना जाहिए, और थोड़ा सा सा इस्तमाल करना जाहिए, तो अब इत के तीन देन गुजर चुके हैं, तो वापस उस पैटर्न पर आजाना जाहिए, अब भॉह सारे जो लोग हैं, ज्यादा मीट और ब्लोटिंग अजाती है और कई दिफाग कहते हैं कि गॉल ब्लडर में पेशेंट के स्टोन होते हैं लोगों के मसाने में पत्री होती है हो जो है और जादा पेश पैंफुल हो जाती है ज़ी है पानी काशी पानी कोई एक पर चॉदंग पानी का स्टाविया होते हैं अब जो मने तीन दिन सारी चीटिंग कर लिया जैसे आपने कहा कि एक चीट दे नहीं था वो तीन चीट दे से और वह मने जब कर लिया तो अब हमने उसको कमपसेट करने के लिए आइवुड से एक पूरा हफता जो है वो गोश्ट से दूर है अच्छा पूरा हफता पने तो जैदा इस्तमाल किया चुंकि हमारे जहां पर जनरल यह परसेप्शन है जिस गोश्ट खा रहे हैं तो कोल दूरिंग पी झाना अच्छा हजब होचा है हलागके आक्टके जिया रोटे था का यह अच्छा पोज्चा नहीं होगा आज अच्छा वाद पाद जब हम गोश साले दार और ज्यादा तेल वाले और वह सब खाये में हैं और पूडियां खाई नाश्तों में इस तरह की जब चीजां खाई हुए तो अब थोड़े दिन के लिए ज़रा लाइट फूड पर आ जाएं और गोश्ट से परहेज करें सबजी सालन में बनाएं सबजी सलाद में इवन के एट पर भी सलाद होना चाहिए था लेमन वाटर होना चाहिए लेमन वाटर ना चाहिए लेमन वाटर दोस्कंज बीन जो हाइपर टैंसिव उनको तो सकंज बीन की ज़रूरत नहीं है जिनका ब्लड प्रेशर हाई रहता है तो तो सिरफ पानी के अंदर लीमू ने चोड़ लें और वह पीलें वह बहुत अच्छा है बिल्कुल वह स्किन को भी अच्छा रखेगा लिवर भी सासा डी टॉक्सिफाई होता रहेगा क्यूंके बहुत ज्यादा गोश्ट खाया गया तो अब कुछ एक दो दिन तो कमसकम बिल्कुल इतदाल से चलें सबजियां और सलाद की फ़र्म में सबजियां ज्यादा क्याएं चावल खाने से परहेज करें नान खाने से परहेज करें कोशिश करें कि घर की बनीवी गंदूं की चपाती जो है वह इस्तमाल अच्छा इद पर गोश्ट के इस्तमाल और अब सबजियों की बात कीजिए तो इसकी करें रेड मीट करें तो में दालों को भी सी तरह से अब वेजिटेबल के साथ सथ अपनी डाइट का हिस्ता बनाने क्या रूटीन सेट करें क्या डाइट प्लान होना चाहिए हमारा अब ही जब हम लोगों ने बहुत साथ घोश्ट खा लिया तो हमने कंप्लीट प्रोटीन छो होती हैं द यहां किया तरो चीजी झायां को अर प्रोटीन वोगों आफ ऐसाद किया शल्रैना करती हैं रहां कॉलेस्टरल मौली फूड और तेन दीन दन तो दाल बनाई मरें और और अगर शुक्षा पने हम चाहिए होती सब्हों गचान मैं सिर्फानिया उक्तिका भाल इन परहेज किया जाए किया जाए किया जो आपके बोडी में इस्टोर हो चुका है और फैट वगारा और ग्रीन टी पी सकते हैं अच्छा ग्रीन टी का भी मुझेप्स दरा एक्रा के लिए कर दें कि पानी में आजाएंगे यहां पीलेंगे तो प्री रेडिकल्स आप लिए लिए कर देंदर पानी बॉयल करके उसमें एक पिंच ग्रीन टी टी लीव डालें और वह स्टीम पे दो मिनिट में पग जाएगी अच्छा हाँ स्टीम पे चूला नहीं अन रखना और उसके बाद उस पेन करके आप इसमाल कर सकते हैं दिन में दो का पी लें दिन में तीन का पी लें अगर आपने बहुत थोड़ी अमाउंट में गोश्ट शाय एक से दो आउंस एक बोटी आपने इस साइस की दुपहर में अगर आपने तीन दिन चीट देश गुजारे तो अब आप जड़ा टाइम उसको कमपेशेट करें अपनी हेल्धी डाइट को अपना हिसा बनाए जो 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 अक्सा ने टेप्स बताई है उस पर अमल करें अभी हम ब्रेक लेंगे ब्रेक के बाद हाजर होगे